अब हम लोग इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस में क्वेश्चन नंबर तीन को सॉल्व करेंगे। तीन नंबर हम समझाएंगे और फिर आप लोग क्या करेंगे, सॉल्व करके फिर व्हाट्सएप ग्रुप पे हमको भेजेंगे। क्वेश्चन नंबर तीन पे हम लोग पढ़ते हैं इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस का। इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे क्या क्या है, क्या क्या प्रोसीजर है। बोला गया है आपको from the following particulars of Shri Maheshwari for the assessment year 2019-20 compute his taxable income under the head income from other sources. Point number one को ध्यान देंगे तो पॉइंट नंबर वन में आपको मिल रहा है क्या, ग्राउंड रेंट। सबसे पहले ग्राउंड रेंट दिया हुआ है जो कि पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट टैक्सेबल होता है। ग्राउंड रेंट पूरा का पूरा दिखा देंगे, क्लियर। उसके बाद एक कंडीशन क्लियर हो गया, दूसरा कंडीशन में आते हैं। लिखा हुआ है following interest received. Following interest receive, एक चीज़ याद रखना और आप लोग को, इंटरेस्ट को ग्रॉस अप जब करेंगे हम लोग फॉर्म से जब प्राप्त होगा, फॉर्म का खास तौर से, तो कम से कम होना चाहिए, उस आपको हम रूल्स में लिख दिए थे कितना रुपया होना चाहिए आपका, पाँच हज़ार रुपया से ज़्यादा होगा तो ही उसको ग्रॉस अप करेंगे। पाँच हज़ार से ज़्यादा रहेगा तो ग्रॉस अप करेंगे, पाँच हज़ार से कम रहेगा तो ग्रॉस अप नहीं करेंगे, याद हमेशा। उसके बाद देखिए <coughs> एक कंडीशन याद रखना फॉर्म के लिए, अदरवाइज के लिए नहीं होती है। तो यहाँ पे फॉलोइंग इंटरेस्ट रिसीव जो हुआ on fixed deposit form from the bank, तो ये एक फॉर्म है, तो उसका 400 दिया हुआ है, पूरा का पूरा 400 दिखा देंगे हम लोग। 400 दिखाने के बाद उसके बाद देखिए फिर लिखा हुआ पॉइंट नंबर टू में from the post office saving bank का कितना है 300। पहले लिखेंगे इंटरेस्ट फ्रॉम, हेडलाइन आपका क्या होगा इंटरेस्ट फ्रॉम, पहला में क्या है bank, fixed deposit from bank 400, वो पूरा का पूरा चार्जेबल हो जाएगा। उसके बाद है आपका पोस्ट ऑफिस सेविंग बैंक, याद रखना है पोस्ट ऑफिस सेविंग बैंक से जो ब्याज प्राप्त होता है वो एग्जेम्प्ट होता है, उस पर टैक्स नहीं लगता, उसके विषय में आप पढ़ लेंगे। उसके बाद interest on deposit with a firm कितना है 600, ये टैक्सेबल हो जाएगा। आप लिखेंगे इंटरेस्ट फ्रॉम बैंक, बैंक कितना 400, post office saving bank exempt, और फर्म लिखेंगे 600। तीनों को जोड़ के कितना हो जाएगा, तीनों को जोड़ने पे 100 ही पड़ेगा क्योंकि थ्री थ्री हंड्रेड जो होगा एग्जेम्प्ट हो जाएगा, जोड़ के अंदर कर देंगे, तीनों को दिखाना पड़ेगा आपको। उसके बाद तीसरा पॉइंट में देखिए क्या लिखा हुआ, तीसरा पॉइंट में देखेंगे income from subletting house taken on rent कितना रुपया है 500, और रेंट पेड कितना किया 300, 3000, सॉरी 5000 है, 3000 पेड। सब लेटिंग का मतलब समझ में आ रहा है, पहले समझ, सब, सब लेटिंग का मतलब क्या होता है। जब कोई किराएदार किसी दूसरे किराएदार को अगर वो किराए पर रखता है तो उसको क्या कहते हैं, सब लेटिंग हाउस, माने सब लेजी कहते हैं उसको, हमेशा याद रखना।
तो यहाँ पे सब मतलब कि एक किराएदार दूसरे किराएदार को रखा, कितना मिला उसको, पाँच हज़ार रुपया उसको मिला रेंट। उसके बदले में वो रेंट पेड कितना कर रहा है, वो तीन हज़ार रुपया रेंट। अब मान लीजिए आप जो एक फ्लैट लिए वो हो, एक फ्लैट में एक रूम आपका यूजलेस पड़ा हुआ है, उसके, उसको आप भाड़ा पे लगा देते हो, तो उस फ्लैट से अगर मान लीजिए आपको दो हज़ार रुपया आ रहा है तो मकान मालिक को भी तो पेमेंट कर रहे हो उस फ्लैट का, कुछ, कुछ जितना भी पेमेंट कर रहे हो उसके पर्पज़ पे तो खर्च तो करना ही पड़ेगा ना आपको। ऐसा थोड़ी ना मकान मालिक आपको वो उस रूम का भाड़ा नहीं ले रहा आपसे, उस रूम का भाड़ा ले रहा आपका। तो यहाँ पे हम लोग मतलब कि इनकम फ्रॉम सबलेटिंग हाउस कितना हो गया, फाइव थाउजेंड, रेंट पेड कितना किया, उस पर खर्च कितना, डिडक्शन कितना उसका हुआ, तीन हज़ार रुपया, तीन हज़ार वो घटेगा। और नीचे देखिए एक चीज़ दिख रहा है हमको, यहाँ लिखा हुआ आपका and spend four hundred for collecting the rent of the house, मकान का किराया वसूल करने के लिए चार सौ रुपया और खर्च किया वो। पहले तो रेंट मतलब कि पाँच हज़ार का रेंट उसको मिल रहा है सबलेटिंग हाउस से, तीन हज़ार रुपया रेंट पेड किया मकान मालिक को, और चार सौ रुपया जो है उस भाड़ा को जो पाँच हज़ार रुपया वसूल किया इस भाड़े को, इस भाड़ा को वसूल करने में वो चार सौ रुपया और खर्च किया। तो कुल मिला के उसका ये भी डिडक्शन हो जाएगा। हम लोग लिखेंगे कैसे, हेडलाइन लिखेंगे, income from subletting house five thousand, उसमें लेस करेंगे रेंट पेड थ्री थाउजेंड, फिर करेंगे एक्सपेंसेस कितना, रेंट एक्सपेंसेस कितना फोर हंड्रेड, उसको लेस करके फिर जितना भी बचेगा उसको अमाउंट पे दिखा देंगे। चौथा कंडीशन में लिखा हुआ रिसीव डिविडेंड तीन हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपया on the shares of Indian company. साफ लिखा हुआ भारतीय कंपनी से उसको लाभांश मिला, कितना रुपया का मिला है, पैंतीस सौ अस्सी रुपया का। हम जानते हैं, अभी बार बार बोल रहे हैं, लाभांश यानी डिविडेंड अगर भारतीय कंपनी से प्राप्त हो रहा है तो वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा, वो कंप्लीट एग्जेम्प्ट हो जाएगा। तो अब देखो यहाँ पे एक कंडीशन लिखा हुआ है, कंडीशन पे ध्यान दें, कंडीशन बहुत कुछ लिखा हुआ है। On first June 2018 Shri Maheshwari took a loan लिया, टेन थाउजेंड का लोन लिया एट the rate बारह परसेंट की दर से वो क्या कर रहा है, वो मतलब कि लोन जो लिया था इंटरेस्ट कितना पे कर रहा है, बारह परसेंट की दर से। Purchase of the share of another Indian company, दूसरे मतलब कि भारतीय कंपनी की जो के लिए जो लाभांश था उसी पर्पज से वो दस हज़ार का लोन लिया। अब देखो क्या हुआ आगे, ही purchase share of the face value कितना है उसका आठ हज़ार रुपया एंड आठ हज़ार इन्वेस्ट किया, वो आठ हज़ार था, फोर आठ हज़ार invest, two thousand in his collecting dividend and spend four hundred rent के लिए छोड़ो, उसके लिए छोड़ दो। तो अब देखो एक मतलब श्री महेश्वरी ने एक भारतीय कंपनी का जो अंश क्रय किया था दस हज़ार रुपया का, उस पर क्या है ये मतलब उस पर दस हज़ार रुपया का जो भारतीय कंपनी का मतलब अंश खरीदने के लिए, शेयर खरीदने के लिए दस हज़ार रुपया का लोन लिया था।
दस हज़ार का लोन लिया तो भारतीय कंपनी का शेयर तो डिविडेंड एग्जेम्प्ट हो जाता है वो, तो उसके लिए दस हज़ार का लोन लिया, एक जून 2018 को लिया, बारह परसेंट प्रति वर्ष का दस रुपये ब्याज भी, भी देता है। जब उसका डिविडेंड ही एग्जेम्प्ट है तो उस पर इंटरेस्ट लगेगा नहीं। फिर क्या किया, वो आठ हज़ार रुपया जो था उसका जो वैल्यू था आठ हज़ार, वो आठ हज़ार के जो क्रय किया था, वो परचेज जो किया था उस तथा उसमें दो हज़ार क्या किया, अपने व्यापार में लगा दिया, बिजनेस में लगा दिया। वो दस हज़ार जो खरीदा उसमें क्या किया है, उसमें दो हज़ार रुपया अपने व्यापार में लगा दिया। इन अंशों पर इस पर मतलब कि मतलब कोई लाभांश नहीं मिल रहा था उस शेयर पर, कोई डिविडेंड उसको नहीं मिला था। तो इतना करना, dividend from Indian company exempt हो जाएगा आपका कंप्लीट, तो उस पर किसी प्रकार का खर्च भी आपका नहीं आएगा, आपका कंप्लीट आंसर आ जाएगा। अब नोट देके लिखना आपको क्या क्या, नोट नंबर एक में लिख देना आपको सबसे पहले इंटरेस्ट ऑन, देखिए आपका लिखा हुआ नोट आप देखेंगे तो आपको नीचे में दिखा हुआ चार पॉइंट लिखा हुआ है, वो चार पॉइंट लिखना एकदम अनिवार्य है, वो हम नहीं बताएंगे, आपकी किताब में दिया हुआ ऑलरेडी, हम अभी बताने वाले थे लेकिन अचानक से मेरा ध्यान पड़ गया। तो आप देखिए नीचे में लिखा हुआ है, देखेंगे चार पॉइंट लिखा हुआ है, चार पॉइंट को आप कंप्लीट लिखेंगे, चार पॉइंट है दिया हुआ लिखा हुआ, ये चारों पॉइंट को आप लिख लेंगे कंप्लीट। इंग्लिश में लिखेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा, हम इंग्लिश में इसको बोल, इंग्लिश में आप लिख लेंगे बहुत बहुत बढ़िया होगा। लिखना interest on deposit with a firm, interest on deposit with a firm has not been gross up as the amount is not more than five thousand. पहला क्लियर हो गया, interest on deposit with a firm has not been gross up as the amount is not more than five thousand. पहला नोट लिखना एकदम जरूरी है सॉल्यूशन के बाद। दूसरा में लिखना आपको rent paid and expenses incorrect in collecting the rent will be allowed as expenditure from the from the from rent received. दूसरा भी क्लियर। फिर देखिए rent paid expenses incurred in collecting the rent will be allowed as expenditure from rent received, ये लिख देंगे। तीसरा कंडीशन में देखिए क्या लिखा हुआ है, लिखा हुआ तीसरा कंडीशन में interest on loan, interest on loan taken to purchase share and bank commission are not deductible because dividend is exempt. और फोर्थ कंडीशन में लिख दिया गया आपका interest on the loan twenty thousand invest in the business is an admissible expenditure under the head profit and gain of business और प्रोफेशन। ये हेडलाइन लिख देंगे तो आपका बेटर होगा। इसको लिखना एकदम ज़रूरी है, एकदम कंपलसरी है, ज़रूरी नहीं एकदम कंपलसरी है लिखना, ये लिख देंगे आप, क्योंकि इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस में नोट नंबर देखना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है।